सो हेलो गाईज गेट्टूनो यूट्टूब चैनल में आप दोगा स्वागत हैं मैं सुछवण घोष और आज के टुटोरियल में मैं आपसे डिस्कस करूंगा आप कैसे अपने डेटा के ऊपर स्लाइसर एड कर सकते हैं और एक कूल वे में फिल्टर कर सकते हैं तो चलिए श स्लिंग्मेंट、 कंट्री और प्रोडटेडक पर स्लाइसे चाहिए तो उसके लिए पहले में यह पूरा डेटा को क्टरule एक करके उसे इसे कंटरल एक करके सिलेक कर लूँँगा उसके बाद कंट्रोलडी करूंगा तो यहां पर और मुझे creative option मिल जाएगा और मैं simply okay कर दूँगा अब मुझे कुछ नहीं करना है आपको देखिए यहाँ पर उपर insert slicer आपको मिल जाता है अगर यहाँ पर नहीं आएगा तो आपको insert option में slicer यहाँ पर मिल जाएगा filter option में मिल जाएगा तो आप simply slicer को click कीजे और देखिए यहाँ पर मुझे segment में चाहिए country में चाहिए product में चाहिए और यहाँ पर आप एक मतलब बहुत अच्छी तरह से filter कर सकते हैं जैसे देखिए यहाँ पर में only channel partner में click करणगा तो यहाँ पर देखिए बाकी सभी यहाँ पर दोनों ही option है इसलिए दोनों ही option select रहता है बाकी सभी option थोड़ा unselected type हो जाता है मतलब blood type हो जाता है तो channel partner क्लिक कर नहीं होता है कि मैं Canada पर click करूँ तो देखिए Canada आ गया अगर मैं सिर्फ Montana पर click करूँ तो देखिए Montana आ गया है तो singly आपको ऐसे मिल जाएगा और अब हर एक को use कर सकते हैं अलग-अलग type के अब आप कैसी filter करेंगे यह तो पूरा आपके उपर है वीडियो अगर अच्छा लगा वीडियो को like जरूर कीजेगा हमारी चैनल में नहीं है हमारी चैनल को subscribe जरूर कीजेए पहले notification को कि लाएगा है के अब हरा आपके लागा है आपके नहीं हूँआगा है तो?